ओके, तो हेलो दोस्तों, good morning, welcome to science heaven. कैसे हैं आप सभी? Good morning Girdhari, good morning Priyanka. बदतमीज दिल, कहाँ से नाम है ये, कैसे नाम है ये? चलो, तो कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी, बताइए कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारी? आप सभी आ जाइए। शेखावती वीरों का सल्यूट, वेरी गुड। चलिए, तो हम देख रहे थे क्या, वर्ल्ड मैपिंग कर रहे थे। इससे पहले हमने क्या वर्ल्ड एशिया जो, अ, वर्ल्ड में एशिया देखा था, जिसमें फिजिकल और जो आपका पॉलिटिकल, अ, मैप है उसको दिखा था। गुड मॉर्निंग किशोर, है ना। तो ये अब इसी को आगे कंटिन्यू करेंगे और आज का हमारा टॉपिक क्या है, यूरोप। क्या है? यूरोप। अगर आप मुझसे Unacademy पे जुड़ना चाहते हैं तो आप मेरी क्लास वहां भी कर सकते हैं, स्टैटिक जीके की आपकी सारी क्लासेस वहां पे कराई जाएंगी। और अगर आप कोई भी कोर्स परचेज करते हैं Unacademy से तो आप इस कोड का यूज कर सकते हैं। गुड मॉर्निंग, इस कोर्स, इस कोड का यूज कर सकते हैं, इससे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा किसी भी एग्जाम के लिए जिसकी भी आप तैयारी करना चाहते हैं, चाहे वो SSC हो, Railway हो, बैंकिंग हो, किसी भी टीचर से आप पढ़ सकते हैं। चलिए, तो हम क्या देख रहे थे, वर्ल्ड मैपिंग, है ना। मैंने आपको बताया था कितने कॉन्टिनेंट होते हैं, कितने ओशियन होते हैं, कौन सा बड़ा होता है, कौन सा छोटा है, ये सारा बा-, सारा डिस्कशन हम कर चुके थे। और हमने देखा था एशिया, है ना। एशिया में कौन कौन सी कंट्री आती है आपकी, West Asia, North Asia, South Asia, East Asia, South East Asia, है ना, राइट, गुड। चलो, तो अब हम बात करेंगे किसकी, यूरोप की। किसकी, यूरोप की। एक मिनट बच्चा, वेट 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 वेट।
किसकी बात कर रहे थे हम? यूरोप की, है ना, यूरोप की। तो ये जो आपका पार्ट है, अगर हम मैप देखें तो मैप के जो मिडिल में है क्या है, ये है यूरोप। यहाँ पे क्या है आपका यूराल पर्वत, जो क्या करता है, एशिया को यूरोप से अलग करता है। यहाँ पे क्या हो गया आपका यूराल, ये हो गया आपका कैस्पियन सी, दिख रहा है आप लोगों को, ठीक है, दिख रहा है। ये क्या हो गया है, यहाँ पे है आपका यूराल पर्वत, ये है आपका कैस्पियन सी, ये है आपका ब्लैक सी और ये है आपका भूमध्य सागर। दिख रहा है बच्चों, दिख रहा है। और ये पूरा जो एरिया है किसका है, यूरोप का। अब हम इसको स्पेसिफिकली देखेंगे, याद, इसको हम स्पेसिफिकली देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और यूरोप को अच्छे से देखते हैं, ठीक है। तो अब हम बात करें यूरोप की स्पेसिफिकली, एक एक करके हम देखेंगे। तो अगर हम बात करते हैं इसके नॉर्थ पार्ट की, तो नॉर्थ पार्ट में कौन कौन सी कंट्रीज आएंगी आपकी, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, है ना। कौन कौन सी होंगी आपकी, नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड। इसी तरीके से अगर हम इधर देखते हैं तो ये क्या है आपका यूनाइटेड किंगडम। क्या है आपका यूनाइटेड किंगडम। आप लोगों को दिखाई दे रहा है? प्लीज कमेंट करके बताइए, प्लीज कमेंट करके बताइए आप लोगों को दिखाई दे रहा है? ओके, तो हम बात कर रहे थे किसकी, यूरोप की। यहाँ पे क्या है आपका यूराल पर्वत है, जो एशिया को क्या करता है, यूरोप से अलग करता है। और जो रशिया की जो कैपिटल है मॉस्को, वो कहाँ है आपके यूरोपीय क्षेत्र में। और इधर आपका क्या हो जाता है, कैस्पियन सी, ये है आपका ब्लैक सी, मेरिडियन सी और ये है आपका अटलांटिक ओशियन। अगर हम बात करें सेवन कॉन्टिनेंट में, तो यूरोप का नंबर जो है वो कौन सा है, यूरोप का जो कॉन्टिनेंट नंबर है वो कौन सा होगा, तो सात कॉन्टिनेंट हैं, तो जो सेकंड लास्ट कॉन्टिनेंट है वो कौन सा है आपका यूरोप। पहला कौन सा था, Asia, Africa, North America, South America, फिर आपका अटलांटिक, उसके बाद यूरोप और फिर ऑस्ट्रेलिया। याद रहेगा। चलिए, तो अब हम देखेंगे कि इसमें कौन-कौन से ओशियन हैं और कौन-कौन सी कंट्रीज हैं, है ना। अगर हम बात करें तो इसमें क्वेश्चन बनेगा कि जो यूरोप के वेस्टर्न साइड में कौन सा ओशियन है, तो वो कौन सा है आपका? अटलांटिक ओशियन। और अगर हम बात करें साउथ की तो वो क्या होगा आपका? मेरिडियन। क्या होगा? मेरिडियन। ठीक है बेटा। और इधर अगर हम बात करें तो यूराल पर्वत, कैस्पियन सी, ब्लैक सी क्या करते हैं, इसको अलग करते हैं। और अगर बात करें हम इसके पूरे भूभाग क्षेत्र की तो वो कितना होगा आपका? 6.7%। कितना होगा? 6.7% किसका? पूरे विश्व के भूभाग का। ठीक है, अब एक क्वेश्चन आता है कि स्कैंडे, स्कैंडिनेवियाई जो कंट्रीज हैं वो कौन-कौन सी होती हैं। ओके बेटा, चलिए, तो स्कैंडिनेवियाई जो कंट्री है वो कौन-कौन सी हैं? तो जो स्कैंडिनेवियाई कंट्री है वो कौन सी है आपकी? नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड। डेनमार्क और आइसलैंड की अगर हम बात करें तो ये भाषाई आधार पर इसमें जोड़े गए हैं। ठीक है, तो ये पूरा कौन सा प्रायद्वीप होगा? स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप। इसी तरीके से एक और क्वेश्चन आता है कि आयरेबियन जो, अ, प्रायद्वीप है वो कौन सा है? तो आयरेबियन की अगर हम बात करें तो वो कौन सा होगा आपका? पुर्तगाल और स्पेन। कौन सा होगा आपका? पुर्तगाल, स्पेन। ठीक है, याद रहेगा बच्चा, याद रहेगा। और इसी तरीके से अगर हम बात करें, एक क्वेश्चन ये भी आता है कि, अ, कौन सी जो है बाल्टिक कंट्री है, बाल्टिक कंट्री, तो बाल्टिक कंट्री जो है, जो यहाँ पर आपका बाल्टिक सी है, कहाँ पे? ये जो आपका बाल्टिक सी है इसके पास की जो कंट्री है कौन सी? एस्टोनिया, लाटविया, लिथुआनिया, ये मिलकर क्या बनाती हैं? बाल्टिक। ठीक है, बाल्टिक। और यहाँ पे कौन सा सी है आपका? बाल्टिक सी। और अगर हम बात करें किसकी, स्वीडन और फिनलैंड के बीच जो खाड़ी है वो कौन सी है आपकी? बोथनिया की खाड़ी। कौन सी है आपकी? बोथनिया की खाड़ी। दिख रहा है बेटा? चलो, और इसी तरीके से अगर हम बात करें कि बाल्कन कंट्रीज कौन सी हैं, बाल्कन कंट्रीज कौन सी हैं, तो जो आपके मेरिडियन जो भूमध्य सागर है उससे लगा लगी हुई जितनी भी कंट्रीज हैं वो क्या आएँगी आपकी? बाल्क, बाल्कन कंट्रीज। ठीक है, इतने छोटे छोटे बेटा, ये छोटे छोटे कॉन्टिनेंट, जब आपका पूरा पृथ्वी जो था वो क्या था, एक ही एक ही पिंड था, जो क्या हुआ धीमे धीमे प्लेटें टूटना शुरू हुई, तो ये टूट टूट के जुड़ी हुई प्लेटें हैं। ठीक है, जूम करो, चलो इसको दे, चलो आगे देखते हैं। अब इसका हम जो देखेंगे वो क्या देखेंगे, अपना फिजिकल स्ट्रक्चर, है ना। तो मैंने बताया कि जो ये है आपका क्या है, स्कैंडिनेवियाई है, ये फिनलैंड, स्वीडन, स्वीडन, नॉर्वे और आइसलैंड। इसके साथ ही क्या होगा यहाँ पे, डेनमार्क, है ना। यहाँ पे क्या होगा, डेनमार्क। ऊपर अगर हम नॉर्थ में बात करें तो कौन सा है आपका, नॉर्वेजियन सी। कौन सी, नॉर्वेजियन सी।
और इधर अगर हम बात करें तो कौन सा है आपका अटलांटिक, यहाँ पे आपका मेरिडियन, और इधर आपका ये यूराल माउंटेन, ये आपको दिख रहा होगा, ये है आपका यूराल माउंटेन। और जो कहाँ तक आ रहा है आपके कैस्पियन सी तक। और यहाँ से जब हम इधर बढ़ेंगे तो यहाँ पे है आपका काकेसस, काकेकस माउंटेन, जो क्या कर रहा है, इसको भी विभाजन का काम कर रहा है, किससे, एशिया से, है ना। तो यहाँ पर ये आपका यूराल है, ये कैस्पियन है, ये काकेकस है, ये ब्लैक है, और इधर आपका क्या है, मेरिडियन सी। तो अगर विभाजन की बात करें एशिया और यूरोप की, तो उसमें कौन-कौन से हैं आपका यूराल, कैस्पियन, काकेकस, ब्लैक और मेरिडियन। अब अगर हम बात करें किसकी, अब अगर हम बात करें कि जो आपका अफ्रीका है, जो आपका अफ्रीका है उसको यूरोप से कौन अलग करता है, तो यहाँ पे एक संधि है, क्या नाम है उसका, जिब्राल्टर। जिब्राल्टर जो है वो क्या करती है आपको, आपको यूरोप को अफ्रीका से अलग करती है। और यहाँ पे जो अफ्रीकन कंट्री है वो कौन सी है आपकी, मोरक्को। कौन सी है आपकी, मोरक्को। बिल्कुल बेटा बिल्कुल, वो भी कराऊंगी, ठीक है। और अगर हम बात करें यहाँ पे कौन सी सी है, तो ये है आपकी व्हाइट सी, ठीक है। यहाँ पे कौन सी सी है आपकी, व्हाइट सी, दिख रहा है। और ये जो आपका क्या है, एस्टोनिया, लाटविया, लिथुआनिया, जिसको क्या कहते हैं, बाल्टिक सी, जो कि कहाँ, यहाँ पे जो खाड़ी पड़ती है, यहाँ पे जो खाड़ी है वो कौन सी है आपकी, फिनलैंड की खाड़ी। कौन सी है, तो आपके क्वेश्चन आ सकता है कि जो फिनलैंड की खाड़ी है वो किस किस के बीच है, तो यहाँ पे आपका क्या है, फिनलैंड है, और ये क्या है आपका, एस्टोनिया। दोनों के बीच में कौन सी खाड़ी है आपकी, फिनलैंड की। और इसी तरीके से अगर हम बात करें कि फिनलैंड और स्वीडन के बीच कौन सी खाड़ी है, तो वो कौन सी है आपकी, बोथनिया। कौन सी है, बोथनिया। और अगर हम नीचे आते हैं इसी में कि पहले क्या हो गया आपका, बोथनिया हो गया, फिर हो गया आपका फिनलैंड, फिर आता है आपका बाल्टिक। बाल्टिक की अगर हम बात करें तो कौन कौन सी कंट्री है आपकी, एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया। इधर बढ़ते हैं तो यहाँ पे क्या है आपका, पोलैंड, और इधर क्या है आपका, डेनमार्क। डेनमार्क के अगर हम पश्चिम में बात करें तो कौन सी, आ, कौन सा सागर है आपका, नॉर्थ सी। कौन सा, नॉर्थ सी। और ये सब किसमें आएगा आपके, अटलांटिक ओशियन में। समझ में आ रहा है बेटा, समझ में आ रहा है? चलो बताएंगे बेटा, सब बताएंगे, ठीक है। तो ये किसमें आएगा आपके, अटलांटिक ओशियन में। अब जो कि आपका यूनाइटेड किंगडम है, जो कि आपका यूनाइटेड किंगडम है, वो जो मेन यूरोप है उससे ये अलग आइलैंड सा दिख रहा है, ये अलग प्रायद्वीप से दिख रहा है, और इसके बीच जो चैनल है उसको क्या कहते हैं? इंग्लिश चैनल। ये आपके क्वेश्चन में काफी बार पूछा गया है कि इंग्लिश चैनल किसके किसके बीच है। तो इंग्लिश चैनल की अगर हम बात करें तो वो किसके बीच है? फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम के बीच। किसके बीच है आपके? Okay Neelu, okay Girdhari Lal, okay चलो। तो हमारा जो क्वेश्चन है कि फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम के बीच जो चैनल है उसका क्या नाम है? उसका नाम है इंग्लिश चैनल। क्या बात हो गई नीलू, क्यों परेशान हो बेटा? बिल्कुल पूरा मैपिंग मैं आपका कराऊँगी, परेशान मत होइए, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा हो गया आपका इंग्लिश चैनल। तो हमने कहाँ से देखा था? पहले हमने देखा गल्फ ऑफ बोथनिया जो किसके किसके बीच है आपके स्वीडन और फिनलैंड के बीच। उसी के बाद हमने देखा गल्फ ऑफ फिनलैंड जो किसके बीच है? फिनलैंड और एस्टोनिया के बीच। उसके बाद हमने बात की बाल्टिक सी की जो किसके बीच है? लाटविया, लिथुआनिया और एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया। इधर जब हम आ गए तो यहाँ पे क्या है आपका नॉर्थ सी। नॉर्थ सी की बात करें तो यहाँ पे क्या है? यूनाइटेड किंगडम है और ये क्या है? नॉर्वे, नॉर्वे है ना। तो ये दोनों मिलके इनके बीच जो सागर है उसका नाम क्या है आपका? नॉर्थ सी। और जो आपको यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस के बीच जो चैनल है वो कौन सा है आपका? इंग्लिश चैनल। बेटा ये चीज ना आपको मैपिंग करोगे जब, और एक चीज याद रखिए, जब भी जब भी आप मैपिंग करोगे तो पहले आपको याद करना पड़ेगा कि कौन सी लोकेशन कहाँ पे है। इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप अपने साथ मैप लेकर बैठिए जिससे कि आपको समझ आए कि क्या बता रहे हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, है ना। अब देखो जैसे ये कंट्रीज थी ना आपकी, ये आपकी गल्फ ऑफ बोथनिया हो गई, बाल्टिक हो गई, यहाँ पे क्या है आपका डेनमार्क, तो ये किसमें आया था आपके स्कैंडिनेवियाई में, है ना। और ये जो है आपका क्या बोलते हैं इसको, आइबेरियन, जो आपके भूमध्य सागर से लगा हुआ क्षेत्र है उसको क्या बोलते हैं हम, बाल्कन। बाल्कन कंट्रीज कौन सी होंगी जो भूमध्य सागर से लगी होंगी, कौन सी आपकी, स्पेन, इटली, इधर जो आ जाता है ग्रीस, ये सारी कौन सी हैं आपकी बाल बाल्कन कंट्री। और बाल्टिक कंट्रीज कौन सी हैं, एस्टोनिया, लाटविया, लिथुआनिया, ठीक है।
तो इतना समझ आया। अब हम फैक्ट के द्वारा इसको अच्छे से जानेंगे। तो हमारा जो है, अब हम आगे देखते हैं, Europe is the continent located entirely in the northern hemisphere. जो हमारा आ, क्या है, जो हमारा यूरोप है वो कौन से हेमिस्फीयर में होगा? इक्वेटर के जो ऊपर है, जो जीरो डिग्री है, उसके ऊपर जितने भी क्षेत्र है उसको क्या कहते हैं? नॉर्थ हेमिस्फीयर। और नीचे जितना भी है उसको क्या कहते हैं? साउथ हेमिस्फीयर। ठीक है, तो जो आपका यूरोप है वो कौन से हेमिस्फीयर में आएगा? नॉर्थ हेमिस्फीयर। किसमें? उत्तरी गोलार्ध में। और उत्तर में भी बात करें तो क्या है इसका ज्यादातर क्षेत्र पूर्वी गोलार्ध में। अभी आपका क्वेश्चन था कि मैम इतने सारे छोटे छोटे ये टूटा हुआ क्यों है, तो इसको जो टूटा हुआ क्षेत्र है उसको क्या कहते हैं? प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप। क्या कहते हैं आपके? प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप। और यूरेशिया का प्रायद्वीपीय भी कहा जाता है क्योंकि ये यूरोप और एशिया से मिला हुआ क्षेत्र है, याद रहेगा। ठीक है, और इन दोनों को जो एशिया और यूरोप का जो क्षेत्र है उन दोनों को मिला के क्या कहते हैं हम? यूरेशिया। ओके बेटा, चलिए आगे देखते हैं। It is surround by water bodies in three side Arctic Ocean in the North Atlantic Ocean in the west and Mediterranean Sea in the south. मैंने आपको बताया कि ये तीन तरफ से जो क्या है पानी से घिरा हुआ है। आपने देखा था कि इसका जो क्षेत्र था वो इस साइड था और इधर क्या था, ये पूरा क्या जल क्षेत्र है, है ना, ये जल क्षेत्र है। तो अगर हम उत्तर में देखें तो उत्तर में जो महासागर है वो कौन सा होगा आपका? आर्कटिक सी, है ना। ऊपर क्या होगा आपका? आर्कटिक सी। और अगर हम बात करते हैं किसमें, पश्चिम में, तो पश्चिम में क्या होगा आपका? अटलांटिक ओशियन, अटलांटिक महासागर। और दक्षिण में कौन सा होगा आपका? भूमध्य सागर। ध्यान रहेगा बेटा। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, it is separated from Asia by Caspian Sea और यूराल माउंटेन। मैंने आपको ये भी बता दिया कि जो आपका एशिया है यूरोप से किससे अलग होता है? आपके कैस्पियन सी, काकेकस माउंटेन। यहाँ पे क्या था आपका? यूराल पर्वत। यहाँ पे आपका क्या था? कैस्पियन सी। यहाँ पे है आपका काकेकस, फिर आता है आपका ब्लैक सी और इधर आ जाता है आपका मेरिडियन सी, जिसको क्या कहते हैं हम? भूमध्य सागर। ठीक है, चलिए जल्दी से सभी आ जाइए और पढ़ते रहिए, ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। अब मैंने आपको बताया कि जो नॉर्वे, स्वीडन, आइसलैंड, डेनमार्क है, इसको सभी को सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं? स्कैंडिनेवियाई। कौन सी कंट्रीज होंगी ये? स्कैंडिनेवियाई।
है ना, ये कौन सी होंगी? स्कैंडिनेवियाई। अगर हम बात करें किसकी, आइसलैंड की और डेनमार्क की, तो इसको जो जोड़ा गया है इस क्षेत्र में, क्यों जोड़ा गया है? इसके भाषाई आधार पर, है ना, क्योंकि यहाँ पर जो लैंग्वेज यूज की जाती है, जो भाषा की जाती है, वो क्या है, लगभग लगभग सिमिलर है। ये क्या चल रहा है, आप लोग पढ़ लो बेटा, पढ़ लो। तो जो नॉर्वे, स्वीडन और आइसलैंड और डेनमार्क हैं, इनको क्या कहते हैं हम? स्कैंडिनेवियाई कंट्री। अब बात करते हैं जो नीदरलैंड है, जो नीदरलैंड है जिसको क्या कहते हैं? Holland. Land has been reclaimed by pushing the sea water backward for the agriculture purpose. The embankment construction is restricted the sea are called dikes. तो आपका जो है क्वेश्चन पूछा जाता है कि डाइक्स जो है उसे क्या कहा जाता है। ओके जितेंद्र, चलिए जो डाइक है वो क्या होता है? जो नीदरलैंड में कृषि उद्देश्य से के लिए जो समुद्र का पानी लिया जाता है, मतलब वहां के पानी को इकट्ठा किया जाता है, उसको क्या कहते हैं हम? डाइक्स। क्या कहते हैं? डाइक्स। कहाँ पे? चलो तो उसको क्या कहेंगे हम? डाइक्स। और ये कहाँ पर किया जाता है? आपके नीदरलैंड में। किस लिए? कृषि के लिए, कृषि उद्देश्य के लिए। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। Coastal land of Norway represent an excellent example of fjord. Fjord का मतलब होता है जो कटा-फटा सा जो क्षेत्र होता है। आपने देखा होगा कि जो नॉर्वे है उसका जो किनारा है वो काफी कटा-फटा है, है ना, वो काफी कटा-फटा है, जिसको क्या कहते हैं? जिसको कहते हैं फ्रियोड। क्या कहते हैं हम? फ्रियोड। आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि जो फिनलैंड है, क्या फिनलैंड, ये क्वेश्चन आपके पूछा गया है एग्जाम में कि जो झीलों की भूमि है वो कौन सी है, कौन सी है? फिनलैंड। और क्यों है? क्योंकि जब आइस, जब बर्फ, वहां का जो बर्फ है पिघल कर एक स्थान में भर जाता है, जिसके कारण क्या बन जाती हैं? झीलें बन जाती हैं। इस वजह से इसे क्या कहते हैं? झीलों की भूमि। याद रहेगा? क्या है, क्या बात कर रहे हो आप लोग, क्या बात कर रहे हो? पढ़ लो बेटा, और क्लास को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। बाकी सभी कहाँ हैं बताओ। चलो, स्पेन और पुर्तगाल, मैंने आपको बताया था कि जो पुर्तगाल और स्पेन है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं आपका आइबेरिया। स्कैंडिनेवियाई कंट्रीज बता दी आपको, और ये क्या है आपका आइबेरिया क्षेत्र। कौन सा? स्पेन और पुर्तगाल। कौन कौन से हैं आपके? स्पेन और पुर्तगाल।
चलो आगे देखते हैं। यूगोस्लाविया, ग्रीस, रोमानिया, अल्बानिया, काला सागर और भूमध्य सागर के तट पर स्थित जो कंट्रीज हैं उसको क्या कहते हैं? बाल्कन। ये मैंने आपको अभी मैपिंग में ही बताया था कि जो भूमध्य सागर से लगे हुए क्षेत्र हैं या देश हैं वो उनको क्या कहते हैं? बाल्कन। और उसमें कौन कौन से आएंगे? यूगोस्लाविया, ग्रीस, रोमानिया, अल्बानिया, काला सागर और भूमध्य सागर। ठीक है, इस क्षेत्र को क्या कहेंगे हम? बाल्कन। क्या कहेंगे हम? बाल्कन। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा Lithuania, Latvia, Estonia are together called Baltic state, है ना। मैंने आपको बताया था कि जो बाल्टिक स्टेट है, है ना, ऊपर आपका क्या था? नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड। उसके नीचे जब हम, अ, क्या कहते हैं साउथ में बढ़ते हैं तो वहां पे क्या आता? एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया। सबसे ऊपर क्या है? एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया। और इस सारे, इस जो क्षेत्र है इसको क्या कहा जाता है? आपका बाल्टिक राज्य। क्या कहा जाता है? आपका बाल्टिक राज्य। ओके अखिल, गुड मॉर्निंग बेटा, वेरी गुड मॉर्निंग। याद रहेगा बाल्टिक कंट्रीज कौन है? आप लोग पढ़ लो बेटा, पढ़ लो, है ना, पढ़ लो। चलो आगे देखते हैं। मेजर माउंटेन रेंज जो है, मतलब कि जो वहां पे मुख्य पर्वत श्रृंखलाएं हैं वो कौन-कौन सी आपकी? कैंटाबेरियन, पायरनीज, एपिनीज, दिनारिक, एल्प्स और कार्पोथियन, काजोल और बाल्कन पर्वत। ठीक है, कोलन, ये आपको याद रहना चाहिए। कौन-कौन सी मुख्य जो रेंज है वो कौन सी है आपकी? कैंटाबेरियन, पायरनीज, पिरानीज, दिनाकर, बाल्कन और कार्पोथियन, कार्पोथियन। ठीक है बेटा, किसने कहा कि जम्मू कश्मीर को इंडिया से अलग कर दिया गया है? वो हमेशा से इंडिया का भाग है, हमेशा रहेगा, डोंट वरी अबाउट इट। ठीक है, अब हम बात करें जो यूरोप है इसमें जो सबसे ऊंची चोटी है, तो ये भी क्वेश्चन आपका बनता है कि यूरोप की जो सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है? आपकी माउंट एल्ब्रुस। कौन सी है आपकी? माउंट एल्ब्रुस। ठीक है बच्चा, तो सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है आपकी? माउंट एल्ब्रुस। आगे बढ़ते हैं, जो मेजर प्लेट्यू है, अब यूरोप में जो मेजर मेजर प्लेट्यू है हम उसके बारे में जानेंगे कि कौन कौन से हैं। तो हमारे ऑप्शन है क्या? आइबेरियन, आइबेरियन प्लेट्यू है जिसमें कौन कौन सा क्षेत्र था आपका? स्पेन और पुर्तगाल। इसमें कौन कौन सा क्षेत्र था आपका? स्पेन और पुर्तगाल।
है ना। इसमें कौन कौन सा क्षेत्र था आपका? स्पेन और पुर्तगाल। इसी तरीके से क्या फ्रांस में भी है, फ्रांस का केंद्रीय पठार, है ना, फ्रांस का केंद्रीय पठार। इसके अलावा क्या है, जर्मनी का बोसेज, जर्मनी में जो प्लेट्यू उसको क्या कहते हैं? बोसेज, है ना। और दूसरा कौन सा है? ब्लैक फॉरेस्ट। आपका क्वेश्चन ये भी बनता है कि जो ब्लैक फॉरेस्ट है वो कहाँ पर है, तो वो कहाँ पर है आपके? जर्मनी में। कहाँ पे है? जर्मनी में, जिसको क्या कहते हैं? काला पहाड़ी है ना। और क्या है? बोहेमियन पठार। बोहेमियन पठार भी कहाँ है आपके? फ्रांस में। याद रहेगा बेटा, मैं वर्ल्ड की रिवर्स, प्लेट्यू, माउंटेन, वॉल्केनो सब कराऊंगी, अभी एक एक करके पहले ये समझ लीजिए, ठीक है। तो याद रहेगा ये आइबेरियन होगा किसमें? आपके स्पेन और पुर्तगाल में। फ्रांस में कौन कौन से हैं? फ्रांस में आपका केंद्रीय पठार है जिसको क्या कहते हैं? सेंट्रल प्लेट्यू। जर्मनी का याद रखिएगा, ये दो क्वेश्चन आपके जरूर बनेंगे कि जर्मनी में जो जो पर्वत है वो कौन सा है आपका? ब्लैक फॉरेस्ट। कौन सा है आपका? ब्लैक फॉरेस्ट और बोहेमियन। और जो आइबेरियन है वो आपका कहाँ है? आपके स्पेन में, ठीक है, याद रहेगा। चलिए स्टेट के बारे में बात करते हैं कि प्रमुख स्टेट कौन सी हैं। तो जो कि हमने देखा था कि जो स्टेट हैं, जल संधियां हैं, उनकी बात करते हैं। तो मेन मेन कौन सी है? एक तो है आपकी जिब्राल्टर की, जिब्राल्टर की जो संधि है जो कि क्या करती है आपको अफ्रीका से यूरोप को अलग करती है, है ना। बिल्कुल बेटा ये भी करा दूंगी, ठीक है। तो हम देखते हैं कौन कौन से जल डमरू मध्य हैं। तो अगर हम बात करें तो कौन सा है आपका? एक तो है स्ट्रेट ऑफ बाल्टिक्स, ये भी मैंने आपको अभी बताया था, है ना। तो इस तरीके से इसमें जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रहेंगे वो मैं आपको अलग से करा दूंगी। चलो आगे देखते हैं इसके important fact. Important island group जो है, तो जो इंपॉर्टेंट आइलैंड ग्रुप है वो कौन सा है आपका? वो है आपका ग्रेट ब्रिटेन और आयरलैंड। जो हम यूरोप का जो मेन क्षेत्र देखते हैं उससे थोड़ा सा हटके जो कि क्या है आपका, वहां पे दो द्वीप समूह है, कौन से? एक तो है ग्रेटे, ग्रेट ब्रिटेन और दूसरा है आयरलैंड। इसको याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है, है ना। चलो आगे देखते हैं द ग्रुप ऑफ आइलैंड, जिसमें द्वीपों का समूह जिसमें प्रमुख ग्रेट ब्रिटेन और आयरलैंड होते हैं, उसको क्या कहते हैं? ब्रिटिश द्वीप समूह। हम कहते हैं ना ब्रिटेन ब्रिटेन, तो वो ब्रिटेन का जो क्षेत्र है वो कौन सा है आपका? ग्रेट ब्रिटेन और आयरलैंड, है ना। बिल्कुल बेटा, मेरी Unacademy पे भी क्लास स्टार्ट हो जाएगी, आप वहां पे भी क्लास कर सकते हैं।
चलिए बताइए, चलिए आगे देखते हैं। जो ट्रांस साइबेरियन रेल रूट दुनिया का सबसे लंबा रूट है, यह पश्चिम में सेंट पीटर्सबर्ग से और पूरब में जो है व्लादिवोस्टोक तक को जोड़ता है। तो इसका जो क्षेत्र है वो कहाँ से, यूरोप से लेके रशिया का जो पूर्वी क्षेत्र है वहां तक ये पूरी रेल रूट है, जिसको क्या कहते हैं, trans Siberia. Trans Siberia, Siberia क्षेत्र किसको कहते हैं, रशिया का जो क्षेत्र है उसको क्या कहते हैं, साइबेरिया कहते हैं, इसे ध्यान रखिएगा। तो इसका जो क्षेत्र है वो कहाँ से है, यूरोप से लेके पूर्वी रशिया तक। ओके बेटा, याद रहेगा। चलिए अब इंपॉर्टेंट जो रिवर है वो कौन कौन सी हैं, प्रमुख नदियों की बात करें कौन सी है, Danube, Dnieper, Don, Elbe, Lier, Oder, Po. इनको अभी आप सिर्फ देखिए, इनका जो ओरिजिन है, है ना, ये सारी चीजें भी अलग से कराऊंगी। बिल्कुल बेटा, सारी कंट्रीज वाइज इसको अच्छे से कराऊंगी। अभी सिर्फ आपको ओवरऑल एक मैप जो है यूरोप का वो मेमोराइज कराने की कोशिश कर रही हूं कि अगर मैं बोलूं कि ये स्ट्रेट या ये गल्फ कहां पर है तो वो आपको पता हो, आपके दिमाग में उसकी इमेज बनी हो, है ना। तो ये जो प्रमुख नदियां हैं यहाँ की यूरोप की, तो कौन कौन सी हैं, डेन्यूब हो गई, नीपर हो गई, डॉन हो गई, Elbe, Lier, Oder, Po, Rhine, Rhone, Shannon, Tagus और वोल्गा, है ना। वोल्गा आपने सुना होगा कि जो आपकी डेन्यूब है वो क्या है, यूरोप की सबसे लंबी नदी है, है ना, सबसे लंबी नदी है जो कि यूरोप की पांच जो कैपिटल कंट्रीज हैं उनसे होकर जाती है। टोटल ये आठ कंट्रीज से होकर जाती है, जिसमें कि पांच रूप से मुख्य जो कैपिटल है उसकी उससे होकर गुजरती है। कौन सी, डेन्यूब। और अगर हम बात करें किसकी, वोल्गा की, तो ये सेकंड लार्जेस्ट रिवर है कहाँ की, यूरोप की। कहाँ की, यूरोप की। ठीक है, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। The Volga is the longest river in the Europe. अभी मैंने बताया कि जो यो जो वोल्गा है वो क्या है, यूरोप की सबसे लंबी नदी है, है ना, और जिसे डॉन नदी के साथ जोड़ा गया है, है ना, और इसलिए यह है काला सागर के महाद्वीप के आंतरिक हिस्से में जो है गुजरती है। तो इसकी अगर हम बात करें तो इसका जो क्षेत्र होगा वो कहाँ होगा, आपके यूरोप और एशिया वाले जो क्षेत्र है वहां पर होगा। हाँ, इटली की गंगा जो है वो क्या है आपकी पो।
राइन नदी की अगर हम बात करें तो ये सबसे जो बिजी रूट है वाटर का, उसकी कौन सी है आपकी? राइन नदी। कौन सी है आपकी? राइन नदी, है ना। यूरोप की अगर सबसे व्यस्तम नदी की बात करें तो कौन सी है आपकी? राइन नदी। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में काफी बार पूछा गया है, तो इसको ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं हम डेन्यूब की। तो मैंने बताया जो डेन्यूब है यूरोप की दूसरी सबसे लंबी नदी है, जो यूरोप की पांच राजधानियों से गुजरती है। मुख्यतः ये कितने जो देश हैं उनसे गुजरती है तो आठ। और अगर हम राजधानियों की बात करें तो कितनी राजधानियां आपकी? पांच राजधानियां। कौन कौन सी है? बुखारेस्ट जो किसकी राजधानी है? रोमानिया की। ब्रास ब्रातिस्लावा जो किसकी है? स्लोवेनिया की। किसकी? स्लोवेनिया की। बेलग्रेड युगोस्लाविया की है। बुडापेस्ट जो कि किसकी है? हंगरी की। और वियना जो कि है किसकी? ऑस्ट्रेलिया की। तो ये कौन कौन सी हैं? पांच कंट्री। एक तो हो गई आपकी बुखारेस्ट जो कि किसकी है? रोमानिया की। Bratislava Slovenia, Belgrade Yugoslavia, Budapest किसकी है? हंगरी की। और वियना ऑस्ट्रेलिया की। तो ये पांच कैपिटल भी आपको याद होनी चाहिए, है ना, ये होनी चाहिए। कितनी डेन्यूब जो है कितनी राजधानियों से होकर गुजरती है आपकी? पांच राजधानियों से होकर गुजरती है। अब बात करें जो फ्रांस की सीन नदी है वो इंग्लिश चैनल में गिरती है। मैंने बताया था कि जो आपका जो फ्रांस का उत्तरी क्षेत्र है वहां पे कौन सा चैनल है आपका? इंग्लिश चैनल। उसमें कौन सी नदी बहती है? सीन नदी। ये क्वेश्चन भी बनता है आपका कि जो फ्रांस है वहां पे कौन सी नदी बहती है, तो वो होगी आपकी सीन नदी। गुड मॉर्निंग हिमानी, लेट हो गए बेटा आप, चलो याद रहेगा। तो जो फ्रांस है वहां पे कौन सी नदी बहती है आपकी? सीन नदी, है ना, जो किसमें गिरती है आपकी? इंग्लिश चैनल में। इसको स्पेसिफिक रूप से भी बताऊंगी। चलो आगे बढ़ते हैं। पो रिवर, अभी बताया गया कि जो पो नदी है वो क्या है? इटली की गंगा। ये भी क्वेश्चन बोला बताया, क्या कहते हैं, पूछा जाता है आपके एग्जाम में कि जो इटली की गंगा है उस नदी का नाम क्या है? उसका नाम है आपका पो रिवर। क्या है आपका? पो रिवर। अब बात करें जो ग्रासलैंड आपने पढ़े होंगे स्टेपीज वगैरह, तो ये कहाँ पे है आपके? ग्रासलैंड की बात करें जो घासीय क्षेत्र है वो कहाँ पे है? जो हंगरी में पाया जाएगा उसको क्या कहेंगे? जो ग्रासलैंड है उसको है पुस्ताज। क्या कहेंगे? पुस्ताज। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में काफी बार पूछा गया है, तो इसको ध्यान रखिएगा कि जो हंगरी में जो ग्रासलैंड है उसको क्या कहते हैं हम? पुस्ताज। और जो यूक्रेन में पाई जाती है वो क्या है आपकी? स्टेपीज। क्या है आपकी? स्टेपीज। याद रहेगा।
याद रहेगा? चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं कि यूक्रेन के जो स्टेपी क्षेत्र है उसको दुनिया का ग्रेनरी या दुनिया का ब्रेड बास्केट कहते हैं। तो यहाँ पे जो यूक्रेन है उसको दुनिया का क्या कहते हैं? ब्रेड बास्केट। क्यों कहते हैं? क्योंकि जो यहाँ पे गेहूं उत्पादन होता है वो सर्वाधिक मात्रा में होता है। ओके नीलू, वो क्या होता है? सर्वाधिक मात्रा में होता है, है ना? कहाँ पे? यूरोप, यूक्रेन में, जिसको क्या कहते हैं? दुनिया का ब्रेड बास्केट। याद रहेगा बेटा। अब बात करें कि जो यूरोप है वहां पे कौन कौन से मेजर प्रोडक्शन होते हैं, तो कौन से हैं आपके? आ, मक्का, जौ, तिलहन और चावल। कौन कौन से हैं आपके? मक्का, तिलहन, जौ और चावल। ठीक है, याद रखिएगा इस चीज को। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं, कृषि जनगणना के अनुसार यूरोप में 90% ओट्स, 50% जौ, 25% गेहूं का उत्पादन होता है। फिर भी क्या है यहाँ पे, इन्हें खाद्यान्न का आयात करना पड़ता है। इतना प्रोडक्शन करने के बाद भी इनको क्या करना पड़ता है, अपना जो खाने पीने का सामान है वो बाहर से ऑर्डर करना पड़ता है, है ना, एक्सपोर्ट करना पड़ता है। ठीक है, क्योंकि क्या है वहां का जो क्षेत्र है वो कृषि योग्य तो है नहीं, क्योंकि क्या है एक तो जो है वो किस पे है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, जहां पर ज्यादातर क्या है हिम क्षेत्र है, जिसकी वजह से प्रोडक्शन करना काफी मुश्किल होता है। आगे बढ़ते हैं, दुनिया में उत्पादित आलू का लगभग तीन चौथाई जो है यूरोपीय मिट्टी पर उगाया जाता है। तो अगर हम बात करें कि पूरे विश्व में जो आलू का पूरा प्रोडक्शन है उसमें कितना, एक तिहाई, कितना, तीन चौथाई, सॉरी तीन चौथाई जो है वो कहाँ पे उत्पादित किया जाता है आपके यूरोप में। तो इसको याद रखिएगा। ओके हिमानी, ओके, चलो आगे देखते हैं। अब क्वेश्चन बच्चे पूछ रहे थे कि कितनी कंट्रीज होती हैं, तो अब देखते हैं कि जो देशों की संख्या है वो संयुक्त राष्ट्र द्वारा कितनी है, यूरोप में 44 कंट्रीज हैं। कितनी है आपकी? 44। ओके प्रिया, राधे राधे बेटा। चलो कितनी है टोटल? 44 कंट्रीज हैं। किसमें? यूरोप में। चलो, मिलान को इटली के मानचेस्टर के रूप में जाना जाता है। किसको? इटली के मानचेस्टर के रूप में किसे जाना जाता है? आपके मिलान को, है ना। और जो ट्यूरिन है, ये जो ट्यूरिन है इसको क्या कहते हैं? इटली का डेट्राइट। मतलब जो ट्यूरिन क्षेत्र है वहां पे क्या है, ऑटोमोबाइल जो कंट्रीज, ऑटोमोबाइल प्रोडक्शन है वो क्या है, सबसे ज्यादा है। कहाँ पे है आपके? यू ट्यूरिन में। कहाँ पे है आपके? ट्यूरिन में। तो ये भी क्वेश्चन पूछा आता है ना मैचिंग के लिए कि इसका प्रोडक्शन कहाँ होता है। इटली का डेट्राइट किसे कहा जाएगा? ट्यूरिन को। और इटली का जो मानचेस्टर है वो क्या होगा आपका? मिलान। याद रहेगा।
चलो आगे बढ़ते हैं। Moscow called is called the port of five seas. जो मॉस्को है, मॉस्को क्या है? रशिया की कैपिटल है। इसको क्या कहते हैं? Port of five seas, port of five seas, है ना। It connected to five sea through river and canal. मतलब ये जो है क्या मॉस्को, वो पांच, पांच तरफ से क्या सी रूट बनाता है। क्या बनाता है आपका? सी रूट, जिसकी वजह से इसे क्या कहते हैं? पोर्ट ऑफ फाइव सीज। ये नदियों और नहरों के माध्यम से पांच समुद्रों से जुड़ा हुआ है, है ना। तो चार, इसमें जो पानी का क्षेत्र है वो नदियों और नहरों के द्वारा कहाँ आता है? पांच, पांच तरफ से आता है, जिसकी वजह से इसको क्या कहते हैं? पोर्ट ऑफ फाइव सी। कौन कौन से हैं? एक तो हो गया आपका कैस्पियन सागर, दूसरा हो गया आपका काला सागर, तीसरा हो गया आपका बाल्टिक सागर, चौथा हो गया आपका सफेद, इसके बाद हो गई आपकी झील। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। क्या आप लोग अपनी ही बातों में लगे हुए? चलो ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। अब बात करते हैं इंटरनेशनल सीड बैंक। कौन सा? इंटरनेशनल सीड बैंक। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो सीड बैंक है वो कहाँ पर है, तो, तो वो कहाँ है आपके? नॉर्वे के स्वालबार्ड में, नॉर्वे के स्वालबार्ड में। ठीक है, कौन क्या है आपका? अंतरराष्ट्रीय बीज बैंक, याद रहेगा। ओके प्रियंका, पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, डोंट वरी, पहले पढ़ लो। अब बात करें कि जो यूरोपीय शब्द है का पहली बार एक भौगोलिक शब्द के रूप में उपयोग किया किसने? होमियन हाइमन ने, में डोलियन अपोलो एजियन सागर के पश्चिम में किनारे के संदर्भ में किया गया है। ठीक है, और यह जो महाद्वीप है समशीतोष्ण जलवायु क्षेत्र में स्थित है, जो कि वेस्टर्लीज के से प्रभावित होता है। समशीतोष्ण की बात करें तो ये कहाँ है? जो आपका, अ, 66 डिग्री है, 66 डिग्री एंड हाफ, वो उस क्षेत्र में क्या है? उस क्षेत्र को क्या कहेंगे? समशीतोष्ण। क्या कहेंगे आपके? समशीतोष्ण क्षेत्र। ठीक है, ये भी आपका एक एक करके मैं कराऊंगी कौन सा क्षेत्र क्या होता है। आगे देखते हैं जो यूरोप का भूवैज्ञानिक ऐतिहासिक बाल्टिक शील्ड है। कितनी बार ये आपका क्वेश्चन आ चुका है बाल्टिक, तो आपको याद हो गया होगा कि बाल्टिक कंट्री कौन सी है। शील्ड के गठन से, से लगभग 2.25 अरब साल पहले का है। ठीक है, तो जो बाल्टिक है वो कब का है, उसका टाइम पीरियड दिया गया है कि वो है आपका 2.25।
ठीक है, याद रहेगा। चलो, तो ये आज आपकी क्लास थी यूरोप की। होप कि आप लोगों को ये याद हो गया होगा कि कौन सी लोकेशन कहाँ पर स्थित है। अब इसकी जो संधियां हैं, खाड़ियां हैं, इसके जो माउंटेन्स हैं, माउंटेन से कौन सी रिवर निकलती है, इसका स्पेसिफिक वीडियो में हम इसका डिस्कशन करेंगे, तो इसको ध्यान रखिएगा। ओके हिमानी, तो ऐसे ही पढ़ते रहिए, खुश रहिए, ठीक है, और ध्यान रखिए अपना। और कल जब मैं इसको आगे मैं चाहूंगी कि आप लोग एक बार इसको मैप में जरूर देखिए कि कौन सी कंट्री का लोकेशन कहाँ है, जिससे कि नेक्स्ट टाइम मैं अगर कोई भी रिवर की बात करूं, जलसंधि की बात करूं, माउंटेन की बात करूं, तो आपको पता होना चाहिए। ओके सेठी, चलिए तो बाय बाय, टेक केयर।